तो बल्के में दोस्तों नमस्कार है आप सभी का तो चलिए आज हम लोग बात कर लेते हैं कि बिनोभावे अनिवर्शिटी हजारी बाग ठीक है वहाँ पे समेश्टर 4 का एकजाम होने वाला था आपका 26 तारिक से लेकिन एकजाम को कैंसल किया गया और फिर से नया एकजाम ड चार जुलाई से एकजाम सुरू होता है और आपका लाश्ट एकजाम चलता है 19 जुलाई तक और जो पुराना वाला था उसमें 26 जुलाई से एकजाम था अब देखिए यहाँ पे एकजाम कैंसल किया गया क्यों किया आप अनुमान लगा सकते हैं ये मैनेजमेंट नहीं कर होंगे वहां का जो एन्वल फंक्शन चल रहा है उसके करण चलिए देख लेते हैं बिनोव भाव इनिवर्सिटी हजारी बाग रिवाइश प्रोग्राम फोर बीए बेसी एंड बीकॉम सेमेश्टर फोर एकजाम 24 सेसन के लिए अब देख लेते हैं तो आपको दो सिटिंग लेके चलना होगा एकजाम जाने से पहले अब देख लेते हैं चार जुलाई 2023 को किनका किनका एकजाम है तो चार जुलाई को कौर पेपर 8 है जेगरोफी ओनर्स जुलोजी ओनर्स हम साइंस साइंस साइकलोजी ओनर्स इंगलिस ओनर्स इन सभी का आपको चार जुलाई को है ठीक है, फर्स सिटिंग में, चार जुलाई, सेकंड सिटिंग में किन का किन का एकजाम है, तो जितने भी लोगोंने कॉमर्स रखा है, ठीक है, फिर हिंदी ओनर से, एंध्रोपोलोजी ओनर से, आपका केमेस्ट्री है, मैथेमेटिक से, और वोकेशनल सब्जेक्ट का जितना यह कॉर्पेपर आइट सब का सेकंड सिटिंग में हो जाएगा, ठीक है, आगे देख लेते हैं तो पांच तारिक को किन का किन का एकजाम है, पांच जुलाई को है आपका बोटनी का एकनोमिक्स का हिस्ट्रीक और सोसियोलोजी, बस इतना ही है फर्स सिटिंग में, पांच नाइन आता है, कॉर्पेपर नाइन छे तारिक को है, छे तारिक को फिर से जुलाफी, जुलोजी, हॉम साइन्स, साइकलोजी और इंगलिस का है, ठीक है, तो यह आपका छे तारिक फर्स सिटिंग में है, छे तारिक सेकंड सिटिंग में है, कॉमर्स का, हिंदी का, एंथ्र sociology यानि के समाज सास्तिर honors का है साथ तरिक फॉस सेटिंग में फिर देखने साथ तरिक सेकंड सेटिंग में तो political science उर्दू, संस्क्रिट, फिजिक्स, फिलोस्फी, जूलोजी, खोठा, संथाली, कुर्माली इन सभी का साथ तरिक सेकंड सिटिंग में एकजाम है ठीक है? आठ तरिक को देख लेते हैं तो आठ तरिक को यहाँ पे है कॉर पेपर 10, श्टार्ट हो जाता है आपका फार्स सिटिंग में आपका जेगराफी ओनर्स, जूलोजी ओनर्स, हॉम साइन्स, साइन्स फिर है आपका साइकलोजी ओनर्स, इंग्लिस ओनर्स इन सभी को है आपका आठ तरिक को ठीक है? फार्स सिटिंग में दस तारिक को किन के किन के एक्जाम है तो दस तारिक को आपका Botany Owners, Economics, History और Sociology Owners का दस तारिक फर्स सेटिंग में होगा ठीक है? दस तारिक सेकेंड सेटिंग में Political Science, उर्दू, संस्क्रिट, Physics, Philosophy, Geology, खोठा, संथाली, कुर्माली Owners का होगा ठीक है? आगे दिख लेते हैं तो यहाँ पर जेनरे किलेक्टिव और जेनरल जेनरे किलेक्टिव और जेनरल का पेपर होगा 11 जुलाई को स्टार्ट हो जाएगा इसमें जितने भी लोगों हैं जेनरे किलेक्टिव और जेनरल की रूप में Chemistry को, Economics को, Commerce को Business को, Business Architects या फिर Direct Access या फिर Math इनमें से कोई भी एक रखा हैं तो इन सभी का एक्जाम होगा आपका 11 तारिक फॉस सेटिंग में और यहाँ पर थोड़ा से दिया गया है कि Math for only Geology और यहाँ पर Commerce for only General इसको ध्यान दिजेगा ठीक है? देखिए, 11 तारिक सेकंड सेटिंग में जेनरी किलेक्टिव और जेनरल होगा Political Science को जिन लोगा ने जेनरी किलेक्टिव या जेनरल के रुप में रखा है ठीक है? फिर आपका Anthropology है तो यह आपका सेकंड सेटिंग में हो जाएगा 11 तारिक बारा तारिक को देख लेते हैं तो बारा तारिक को आपका जेनरी किलेक्टिव और जेनरल यहाँ पे बारा तारिक फास सेटिंग में Commerce वालों का हो जाएगा Business Management, Corporate Accounting ठीक है? और Math, Hindi जितने भी लोग जेनरी किलेक्टिव और जेनरल की रुप में रखे हैं हिंदी का भी है ठीक है इन सभी का आपका 12 तारिक फास सेटिंग में एक जाम हो जाएगा Next देखते हैं तो आगे देख लेते हैं हमारा 12 तारिक सेकेंड सेटिंग में जेनरी किलेक्टिव और जेनरल जेगराफी ठीक है? Home Science उसके बाद है आपका Psychology और Physics साथ ही Vocational BCA, BSC, BCB देख लिजीगा Vocational में Vocational बहुत कांश्टिटिंट होता है इसलिए मैं Vocational के जाता नहीं बताता हूँ तो बाकी यहाँ पे इनका Second सेटिंग में एक्जाम हो जाएगा फिर देख लेते हैं तो जेनरी किलेक्टिव और जेनरल का इसके बाद आपका आजाता है इसमें जितने भी लोग जेनरी किलेक्टिव और जेनरल के रूप में उर्दू, खोर्था मतलब कि आपका रिजिनल लेंग्विज इतने भी है सांथाली है, कुर्माली है, संस्कृत है, इंगलिस है ठीक है, फिजिक्स है और बाटनी इन सभी को जेनरी किलेक्टिव और जेनरल के रूप में रखे हैं अगर आप ने रखा है, तो आप सभी के एक्जाम तेरा तारीक सेकंड सेटिंग को होगा ठीक है, आगे देख लेते हैं, तो जेनरी किलेक्टिव और जेनरल के एक्जाम लास्ट टाइम आपका चोज़व तारीक तक ही चलेगा ठीक है, इसमें आप जितने भी लोग फ़र्स सेटिंग में कॉमर्स में जेनरी किलेक्टिव और जेनरल के रूप में कम्प्यूटर अप्लिकेशन इन बिजनेस और टेली प्रिंसिपल ऑंस्वरेंस, इंडियान एक्कोनॉमी तो आपका एक्जाम चोज़ तारीक फर्स सेटिंग में होगा उसके बाद है आपका जियो लौजी और आपका जियो लौजी जियो लौजी जैनरल हिस्ट्री जनरल किलेक्टिव और जैनरल जितने भी लोग रखें हं तो उनका देखिएगा 14 तरिक सेकंड सेटिंग में होगा अब देख लेते हैं यहाँ पर आपका सेक पेपर श्टार्ट हो जाता है तो सेक पेपर आपका डेड़ घंटे का होगा फर्स सेटिंग में 10 से साड़े गारा के बीच में एक्जाम होगा और सेक पेपर में आपको गूमने का दिन होता यार लास दिन जब एक्जाम होता है इसक पेपर गूम लेजिए आराम से गूमिये नास्ताफ सकीजिए जो भी आपको खाने में खा लेजिए और दोस्ता के साथ गूम के आ जाईए ठीक है क्योंकि यह समय जो है थोड़ा से गूमने का भी है तो देखें पंदरा तारीक जो है आपका पंदरा जुलाई से स्टार्ट हो जाता है सेक पेपर जोनोंने एंटरप्रेटर्टर्टिब डेवलप्मेंट रखा है तब आपका एकजाम पंदरा तारीक 1st सेटिंग में होगा वह ही अगर आपने एंटरप्रेटर्टरशिप डेवलप्मेंट है को सेलेक्ट कया है और आपका बोकेशनल कोर है ठीक है तो आपका एकजाम 2nd सेटिंग में हो जाएगा पंदरा तारीक साथ ही entrepreneurship development for biotechnology only इनका भी exam second sitting में होगा पंदर तारिक आगे देखते हैं तो entrepreneurship development में जिन लोगों ने बेंगाली political science जिनका honors बेंगाली है या फिर political science है आपका original language जिसमें सभी आ जाता है खोठा संथाली गवरा ठीक है कुरमाली वगरा math है या फिर psychology है history है इंगली से तो अगर आपने ये उनर से और entrepreneurship development से लग किया है सतर तारिक को एक्जाम होगा first sitting में सतर तारिक second sitting में एक्जाम हो जाएगा Indian history culture and diversity ठीक है तो काफी ज़्यादा लोग Indian history and culture diversity के select करते हैं इसमें अगर आपका subject economics ओनर से हिंदी ओनर से है geography ओनर से संस्क्रीट ओनर से उर्दू anthropology ओनर से या फिर vocational subject है generalism तो आपका एक्जाम सतर तारिक second sitting में होगा Indian history, culture and diversity का ठीक है और Indian history, culture, diversity के बहुत सारे question paper हमने upload कर रखे हैं और आपके important question भी अप्लोड कर रखे हैं सभी के ओनर अप्लोड कर रखे हैं लेकिन Indian history, culture के बहुत ज़्यादा मात्रे हम अप्लोड की हैं सेख paper में Indian history, culture, diversity उन लोगों का होगा अठर तारिक first sitting में जिन का honors political science है या फिर regional language है या फिर psychology है, English है ठीक है, इन सभी का exam या फिर music है तो अठर तारिक first sitting में होगा अठर तारिक second sitting में इंडियान history, culture and diversity का paper होगा अगर आपका सब्जेक history, sociology, mathematics है फिलोस्पी है ठीक है, इनका exam आपका अठर तारिक second sitting में हो जाएगा सेख में life, skill and personality development का paper होगा ठीक है सेख banking and finance अगर आप रखे हैं arts, science और commerce सभी के लिए अठर तारिक second sitting में exam हो जाएगा आगे देखते हैं तो सेख, building, mathematical, ability ठीक है तो अगर आपने ये select किया है या फिर HRD, human resource development select किया है तो आपका exam अठर तारिक first sitting में होगा चाहे आप कुछ भी honors हो अगर आपने environmental and public health को select किया है चाहे BA, BC, BC, कुछ भी honors हो या फिर science and life को select किया है तो 19 तारिक आपका second sitting में last day को exam होगा इस तरह से आपका पूरा का पूरा यहाँ पे दिया गया है और देखी ये 17 तारिक को यहाँ पे मोहर वगर अलग गया था अगर आपका कोई दोस्तो दोस्तो तो प्लीज उन तक वीडियो को share किजिएगा पीडियेप का लिंक यह जो आप देख रहें प्रोग्राम पूरा का पूरा रूटिंग इसका पीडियेप का लिंक वीडियो का description में मिल जाएगा वहां से डाउनलोड कर लिजेगा और आपके जितने भी question है और पेपर 8, 9, 10, gender collective से सभी के मैं सभी के paper मैं चैनल पर upload कर दिया हूँ ठीक है question paper बिनोभाव इनिवरसिटी हो चाय जहारखन कोई भी इनिवरसिटी हो यार सभी के मैं इतना बड़ा मतलब जितना भी है ना मैं विसेस रूप से गिर्शन के बच्चे को टार्गेट किया हूँ उनकी help हो जाए ठीक है और आपके previous year question paper important question और syllabus यह तीन चीच देख लीजे definitely आपका exam 70% plus marks आएगा जैसा कि मेरा आता गिर्शन में मैंने अच्छे सपलोग किया था और आपको भी मैं उसी track पे दे जाओंगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में चाहे आप BA पढ़ते हो बीकॉम या BSC previous year question सबसे important होता है क्योंकि वहाई से 40% question भीड़ते है 40 to 60% minimum 40% भीड़ता ही भीड़ता है तो मिलते हैं दोस्तों आगले वीडियो में तब तक के लिवाई गवर मैं देते रहोंगा ठेक है ठाइंक यो पर चेंटिस एडियो बाब बाई कुछ मी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना कि भाईया मुझे ये डाउट है यार दोस्त सर नहीं बोलना यार ठेक है बाई